Hello everyone, welcome to my YouTube channel. भारतीय संविधान से रिलेटेड एमसीक्यूज़ की जो हमारी सीरीज़ चल रही है, ये इसका एटीन्थ पार्ट है। इससे पहले मैं सत्रह वीडियोज़ अपलोड कर चुकी हूँ, उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ पे जाके चेक कीजिएगा। उन वीडियोज़ में भी आपको भारत के संविधान से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ मिल जाएंगे। आप जो स्क्रीन पर ये एग्ज़ाम देख सकते हैं जो मैंने मेंशन किए हैं, इन सारे एग्ज़ाम्स में इंडियन पॉलिटी का टॉपिक सिलेबस में होता है और इंडियन पॉलिटी में सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है भारतीय संविधान। इससे मिनिमम एक या दो क्वेश्चन तो एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसीलिए आपको ये टॉपिक अच्छे से कवर करके जाना है। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को देखने के साथ साथ अगर इसके नोट्स भी बनाते हैं तो आपको फ्यूचर में रिवीजन में ईजी रहेगा, क्योंकि एग्जाम से पहले आप पूरी वीडियोस वापस नहीं देखने बैठेंगे। इसीलिए अगर आपके पास अपने शॉर्ट नोट होंगे तो आप उन आ, मतलब टॉपिक को अच्छे से और कम टाइम में रिवाइज कर पाएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू होता है? अभी आ, हमारे देश का जो संविधान था उसमें अभी देश की शासन व्यवस्था से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं ना, जैसे राष्ट्रपति है और इन सबको इन्होंने जो भी व्यवस्थाएं हैं, ठीक है, इन सबको इन्होंने संविधान के अनुच्छेदों में वर्णन किया है। तो यहाँ पे राज्य में राष्ट्रपति शासन की बात की गई है तो वह आर्टिकल 356, अनुच्छेद को इंग्लिश में आर्टिकल बोलते हैं, तो आर्टिकल या अनुच्छेद 356 में इसका वर्णन किया गया है कि अगर जैसे किसी राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए, ऐसा अगर राष्ट्रपति महसूस करता है या फिर राज्यपाल महसूस करता है, तो वह राष्ट्रपति से सिफारिश करता है कि आप इसमें राष्ट्रपति शासन लगाइए। तो इस प्रकार आर्टिकल 356 के अंडर में वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में किसी भी रूप में अस्पृश्यता निषेध के लिए प्रावधान है? अस्पृश्यता जो छुआछूत होती है उसके निषेध के लिए आर्टिकल जो है 17, अनुच्छेद 17, उसमें इसका प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, वह किस टाइप के सिद्धांत हैं? तो जो नीति निर्देशक होते हैं वे वाद योग्य नहीं होते हैं, बाकी जो मौलिक अधिकार होते हैं वे वाद योग्य होते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? तो जो नीति निर्देशक सिद्धांत, जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन के आंसर की एक्सप्लेनेशन में मैंने आपको बता दिया, पर इससे रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें आप जैसे ऑप्शन पढ़िए, पूर्वोक्त केंद्र सरकार के लिए और उपरोक्त राज्यों के लिए, कहने का मतलब जो नीति निर्देशक है वह केंद्र सरकार के लिए है और जो मौलिक अधिकार के लिए, जो मौलिक अधिकार हैं वह राज्यों के लिए। तो ये कथन सही नहीं है। फिर है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत परिवर्तनीय नहीं है जबकि मूल अधिकार परिवर्तनीय है, ये भी गलत है। फिर है पूर्वोक्त संविधान का अंश नहीं है जबकि उपरोक्त है, ये भी गलत बात है। मतलब उपरोक्त में से कोई भी नहीं इसकी विशेषता है। इसके बस मेन यही है कि जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं विवाद योग्य नहीं होते और मूल अधिकार जो होते हैं विवाद योग्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश न्यायाधीश किस प्रकार हटाए जा सकते हैं? तो राष्ट्रपति के द्वारा संसद की सिफारिश पर। उच्चतम न्यायालय जो हाई कोर्ट होती है, इसमें आपको अच्छे से पढ़ना है कि हाई कोर्ट के लिए बात पूछी गई है कि सुप्रीम कोर्ट के लिए। तो जो राष्ट्रपति होता है वह इन्हें पद से हटाता है, पर इसके लिए सिफारिश की जाती है संसद के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के सेवानिवृत्त की अधिकतम उम्र सीमा क्या है? उच्च न्यायालय की तो वह उम्र सीमा है सिक्सटी टू ईयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दल बदल प्रवृत्ति पर सर्वाधिक ठोस कार्रवाई निम्नलिखित मानी जाती है। दल बदल प्रवृत्ति पर तो सर्वाधिक ठोस कार्रवाई क्या होती है कि दल बदलने वाले सदस्य का अपनी सीट से इस्तीफा देना जरूरी हो। मतलब ऐसा नहीं हो कि आपने पार्टी चेंज कर दी तो आप उस पद पर बने रहेंगे, तो आपको उस सीट से इस्तीफा देना पड़ेगा कंपलसरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अन्य रजवाड़ों के भारत में विलय के बाद भी किन तीन राज्यों ने भारत में शामिल होना विलंबित किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर। मतलब जब देश आज़ाद हुआ था तब देश में अनेक देशी रियासतें थी, रजवाड़े थे, तो उनके पहले तो उन्हें ऐसी स्वतंत्रता दी गई थी कि आपकी मर्जी है, या तो आप स्वतंत्र रहिए या भारत में आ जाइए या पाकिस्तान में आ जाइए। पर आ, मतलब बाकी सबने तो भारत में आना स्वीकार कर लिया था। जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर की जो रियासतें हैं वे फिलहाल भारत में नहीं आना चाहती थी। तो जब भारत का एकीकरण हुआ था, जिसमें आपने सुना ही होगा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल का काफ़ी अहम उसमें योगदान रहा था, इसीलिए वह भारत के लौह पुरुष कहा जाते हैं। तो उन्होंने अपनी ट्रिक से इन तीनों को भारत में विलय करवाने में काफ़ी हेल्प की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राजनीति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भारतीय राजनीति के संदर्भ में तो आपको एग्जाम में ये ध्यान रखना है कि क्वेश्चन जो है वो सही का पूछ रहे हैं, गलत का पूछ रहे हैं, किस टाइप के पूछ रहे हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है, राष्ट्रीय विकास परिषद में केंद्रीय वित्त मंत्री और सभी राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं। केंद्रीय वित्त मंत्री और सभी राज्यों के मुख्यमंत्री राष्ट्रीय विकास परिषद में। आपको क्या करना है जब आप इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो आपको पहले अच्छे से पढ़ना है कि नहीं पूछा है कि हाँ के लिए पूछा है, ऐसा।
तो इस प्रकार भारत के संविधान से रिलेटेड एमसीक्यूज हमारे आज के पूरे होते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप उन्हें लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और यूट्यूब के मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आप मेरी आने वाली हर वीडियो से अपडेट होते रहेंगे। अगर आप मुझसे किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much.